जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel para Champaran वाला में। आज हम लोग देखने वाले हैं विटामिन की कमी से होने वाले रोग और विटामिनों का रासायनिक नाम। बड़ा ही आसान सा, शानदार सा ट्रिक है आपका, क्योंकि जनरली रासायनिक नाम हम लोग को याद होता नहीं है। यहाँ जो मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, इस ट्रिक से आसानी से आप उसको याद रख सकते हैं। ट्रिक क्या है आपका? विटामिनों का रासायनिक नाम। इसका ट्रिक है आपका रथ एक टॉफी, रथ एक टॉफी, ठीक है, रथ एक टॉफी। र से क्या हो जाएगा? रेटिनॉल, रेटिनॉल, र से आपका होगा रेटिनॉल। ये रासायनिक नाम है। किसका रासायनिक नाम है? तो विटामिन ए का। ध्यान रखेंगे ये जो ट्रिक है, इस ट्रिक में विटामिन जो है क्रम से आ जाएंगे, यानी कि ए बी सी डी ई और के क्रम से आएंगे। मैं रासायनिक नाम और उसका दोनों लिखते चलूंगा। दूसरा है आपका थ, थ से थायमीन, थायमीन ये किसका रासायनिक नाम है? तो विटामिन बी का। उसके बाद है आपका ए, ए से एस्कॉर्बिक, एस्कॉर्बिक ये किसका रासायनिक नाम है? सी का। उसके बाद है क से, क से कैल्सीफेरॉल, कैल्सीफेरॉल किसका रासायनिक नाम है? तो डी का रासायनिक नाम है। उसके बाद है आपका ट, ट से टोकोफेरॉल, टोकोफेरॉल किसका रासायनिक नाम है? तो ये है आपका ई का रासायनिक नाम। उसके बाद है आपका फी से फिनोक्विनोन, फिनोक्विनोन, फिनोक्विनोन किसका रासायनिक नाम है? के का। अब सवाल ये उठता है कि केवल रासायनिक नाम याद करने से नहीं होगा, क्योंकि एग्जाम में आपको मान लेते हैं पूछ दिया कि फलाने की कमी से कौन सा रोग होता है, ये भी ध्यान रखना है। विटामिन ए की कमी से हमको रतौंधी हो सकता है। क्या हो सकता है? रतौंधी हो सकता है। रतौंधी जो है एक ऐसी बीमारी है जब अंधेरे में हमको नहीं दिखाई देता। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग हो सकता है, बेरी बेरी रोग हो सकता है। विटामिन सी की कमी से हमको स्कर्वी रोग हो सकता है। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स हो सकता है, रिकेट्स हो सकता है। विटामिन ई की कमी से बांझपन हो सकता है, बांझपन। और विटामिन के की कमी से क्या हो सकता है? तो रक्त का थक्का, रक्त का थक्का नहीं जमेगा, थक्का नहीं जमेगा। कहां नहीं जमेगा? तो शरीर अगर कहीं पे कट जाता है तो उसके बाद जब रक्त निकलना शुरू होगा तो उसका रक्त का थक्का ही नहीं जमेगा। किसकी कमी से? विटामिन के की कमी से। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये है रासायनिक नाम, ये है उस विटामिन का नाम, और ये है उस विटामिन की कमी से होने वाली बीमारी। चलिए, अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसको।